photoshop में पंख कैसे बनाएं, सीखने के लिए बने रहे इस वीडियो में। सबसे पहले एक ब्लैक बैकग्राउंड लेंगे और रेक्टेंगल टूल से एक शेप बनाएंगे। उसके बाद फिल्टर मेनू से विंड इफेक्ट लगाएंगे। विंड इफेक्ट दो बार और अप्लाई करेंगे। फिर फिल्टर मेनू से मोशन ब्लर इफेक्ट लगाएंगे। अब शेप को 90 डिग्री रोटेट करेंगे और शेप को नीचे करेंगे। फिर फिल्टर मेनू से पोलर कोऑर्डिनेट्स इफेक्ट लगाएंगे। अब एरिया सिलेक्शन टूल से एरिया को सेलेक्ट करके मास्क लगाएंगे और लेयर को डुप्लीकेट करके मर्ज करेंगे। अब हम बनाएंगे क्विल यानी कि पंख की डंडी। रेक्टेंगल टूल से एक डंडी का शेप बनाएंगे। अब ये हमारा पंख रेडी है और इसको थोड़ा सा कर्व करेंगे और फिर इसमें अब कलर लगाएंगे। अब ये फीदर पंख रेडी है।